जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? मेरा नाम है राकेश। आज की जो वीडियो है, यहाँ पर कितने सारे फ़ोन हम लोग एक्सपीरियंस करते हैं, कितने सारे मैंने टेस्ट किए हुए इस साल, कितने सारे पड़े हैं। और हम लोग ना मार्केट को धीरे धीरे देखते भी हैं कि भाई कौन सा फ़ोन एक्चुअल में किस हाइप को डिजर्व करता था, किसको ज़्यादा ही हाइप दिया गया, किसी वजह से किसको कम दिया जा रहा है। और कुछ फ़ोन ऐसे होते हैं जो आते हैं भाई ज़बरदस्ती लॉन्च कर दिए जाते हैं, वो फ़ोन ब्रांड प्रॉफिट के लिए ही लॉन्च करते हैं पूरी तरीके से। Redmi Note 10 सीरीज़ इस साल का सबसे ज़्यादा हाइप वाला सीरीज़ रहा 2021 में। तो वो फ़ोन आए भी, लोगों में हाइप भी मिली, लेकिन कुछ फ़ोन ऐसे होते हैं जो आए अच्छे थे बट उनको आ, मतलब हाइप ही नहीं मिली, चर्चा नहीं हुई किसी वजह से या जो भी रीज़न है, वो सारी इस वीडियो में बात करूंगा। ये सेम उसी तरह है जैसे कुछ चैनल आपको बढ़िया वीडियो दे रहे हैं लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे <laughs> और मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि इस वीडियो को देख के जाके इन फोन को बाय कर लो, ये मेरा एक जस्ट ओपिनियन है जो मैंने एनालाइज किया। बाकी अगर ये फोन पसंद आते हैं आप रिव्यूज देखो, बहुत अलग अलग चैनल पे मिलते हैं, उसको देख के आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। और अगर आपके पास ये फोन है तो डेफिनेटली आपकी डील बुरी नहीं है, और अगर है तो एक्सपीरियंस शेयर करना। तो पहला फोन है जो मेरी लिस्ट में, उसका नाम है Realme 8 Pro। अब आप कहेंगे भाई ऐसा क्या है Realme 8 Pro में जिसकी वजह से आप अंडररेटेड बोल रहे हो? वही तो सवाल है कि ऐसा क्या है इस फोन में जो ये बेकार है। अब जाहिर सी बात है जिस रेट में आया फोन नॉर्मल यूजर था, ये फोन ऐसे कोई गेमिंग को टारगेट नहीं करता जैसे कि Realme X3 Pro वगैरह गेमिंग को टारगेट करते हैं। लेकिन ओवरऑल काफी बैलेंस पैकेज है। जैसे इस फोन का यूआई एक्सपीरियंस अच्छा मिलता है आपको, स्नैपड्रैगन 720G आपके नॉर्मल सारे काम अच्छे से करेगा, एमोलेड डिस्प्ले है, फोन भी काफी हैंडी है। बट ये फोन अंडररेटेड क्यों रह गया पता है? इसके पीछे तो एक सिंपल सा रीजन ये था। पहला तो Realme 7 Pro आपको याद होगा भाई, मतलब उसके कंपैरिजन में कुछ अपग्रेड था ही नहीं, मेजर अपग्रेड। कैमरे को 108 मेगापिक्सल किया गया, डेफिनेटली कैमरा रिजल्ट भी इंप्रूव हुए, बट जैसे होता नहीं, इसके साथ का रेट का एग्जांपल हम लोग Redmi Note 10 सीरीज का ही देते हैं। एक अलग हाइप मिली उसे, पहले कभी इन्होंने एमोलेड दिया नहीं था, एकदम से एमोलेड दे दिया, फिर 120 हर्ट्ज डाल दिया। जबकि देखा जाए चिपसेट तो उसमें भी 732G, ऐसा तो नहीं कि बहुत यूनिक आया था उस रेट में, लेकिन उसने जो दिया पहली बार दिया और डिफरेंट दिया, जिसकी वजह से उसे एक हाइप मिली। बट इसके अंदर Realme 7 Pro वाला सेम प्रोसेसर, जो डिजाइन था यहाँ पर डेयर टू लीप लिखा, काफी लोगों को पसंद आया, काफी लोगों को नहीं आया। और एक चीज तो मैं भी मिस करता हूँ इस फोन में, जैसे हर फोन में कुछ एक ऐसी चीज थी जो कंपनी चाहती तो दे सकती थी लेकिन दिया नहीं, वो है इसके अंदर 60 हर्ट्ज डिस्प्ले थी। तो Realme चाहती तो इसके अंदर 120 हर्ट्ज ऐड करके इस फोन को एक हाइप की लिस्ट में ला सकती थी, बट ये ओवरऑल अच्छा फोन है। तो ये फ़ोन अंडररेटेड हुआ बेसिकली दो रीजन की वजह से। Realme 7 Pro से एक बड़ा अपग्रेड नहीं था, दूसरा Redmi Note 10 सीरीज की वजह से, वो एक रीजन था। और जैसा मैंने कहा, अगर कोई भी यूजर इस फोन को यूज कर रहा है प्लीज कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना आप। और सेकंड जो फोन है, सैडली ये भी Realme का फोन है। Realme को जो हाइप पिछले साल मिली थी ना, उसके कंपैरिजन में थोड़ी थोड़ी चीजें अप डाउन हुई है। ये फोन है realme x7 Pro, नहीं ये अंडररेटेड नहीं है। फोन अपनी जगह बुरा नहीं था, लेकिन जैसे होता नहीं कि मैं इसको अंडररेटेड लिस्ट में नहीं ऐड करूंगा। अंडररेटेड लिस्ट में पता है कौन सा आता है? इसका नाम है realme X7 Max latest आया। अभी आप कहेंगे भाई अंडररेटेड कैसे, हमने तो कई लोगों ने खरीदा है, कमेंट करके बताते हैं। लेकिन जब हम कमेंट सेक्शन चेक करते हैं, लोगों के क्वेश्चन सुन रहे हैं, तो वहां पर अब इस फोन के बारे में उतने क्वेश्चन पूछे ही नहीं जा रहे हैं, लोग बात ही नहीं करना चाहते। जबकि ये फोन डायमेंसिटी 1200 के साथ है, L P D D R four X RAM है, U F S three point one storage है। एक चीज़ मुझे बुरी लगती है कि भाई एट मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड क्यों दिया गया, लेकिन आपको पता है कि मी इलेवन एक्स जैसे फ़ोन भी आए, ऐसा नहीं कि इन्होंने ही सिर्फ दिया, बहुत सारे फ़ोन है, चाहे वो आपका नोट टू हो। इस साल ना कुछ ऐसा ही रहा, इन्होंने एट मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड पे काफ़ी सारे ब्रांड आके फंस गए, पता नहीं क्या चक्कर है। और फन फैक्ट क्या है कि ये फ़ोन सबसे सस्ता है, पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास अभी पड़ जाता है, जब आया था ट्वेंटी सेवन अराउंड था। सस्ता मतलब क्या हुआ, जैसे ये फ़ोन डायमेंसिटी 1200 के साथ आया, फिर एकदम से हाइप बननी शुरू होगी कि हाँ उधर से मी इलेवन एक्स आ रहा है। और इसका हाइप कैसे डाउन हुआ, अगला फोन इंस्टेंट सुनने में आता है कि हमारे पास आ रहा है आईक्यू सेवन, मतलब लोग वहां पर सोच रहे, इसमें सोच रहे। फिर एक और न्यूज़ आती है नोट टू आ रहा है, क्योंकि जब नोट सीई आया उसमें कुछ खास नहीं था, बट नोट टू लोगों ने पसंद किया। फिर थोड़ी बहुत जो हाइप बची थी, फिर एक और आ जाता है इधर पोको एफ थ्री जी टी नामक फोन। पोको एफ थ्री जी टी कैसा फोन है एक अलग मुद्दा, लेकिन इन्होंने काफ़ी बुरी मार्केटिंग ये करी कि एक जो प्राइसिंग के साथ खिलवाड़ किया, भाई पहले सस्ता हो जाएगा बाद में महंगा हो जाएगा, अभी बेस वेरिएंट नहीं मिल रहा है लोगों को, काफ़ी लोगों को, जो भी रीज़न रहा हो, ये भी मतलब एक्स सेवन मैक्स से महंगा है। तो हुआ क्या कि लोगों ने सोचा एक्स सेवन मैक्स देखा जाए, नहीं यार इधर इतने सारे फ़ोन आ रहे, पहले इनको देखते हैं, और उनके आते आते इसकी हाइप चली गई ऑलमोस्ट। तो इसको मैं इसीलिए अंडररेटेड बोल रहा हूँ क्योंकि इसका जो हाइप था, इतना हाइप इसको नहीं मिला जितना आईक्यू को मिला, जितना पोको एफ थ्री जी टी को मिला, जितना नोट टू को मिला। तीसरा फोन जिसका नाम है वीवो एक्स सिक्सटी प्रो, इस फोन की मैं फोटो दिखाता हूँ आज की शाम को, बादल वाला मौसम है ना, बारिश के टाइम। पोर्ट्रेट फोटो देखो, साइड में एज डिटेक्शन देखो, क्योंकि पाँच बजे बादल का मौसम था तो ऑलमोस्ट आप सनसेट का टाइम लेके चलो। रीज़न ये है कि इस फोन के अंदर मिनिमम अपर्चर के साथ कैमरा आता है 1.48 अराउंड। मेजर कमी यही लगती है मुझे इस फोन के अंदर, भाई इतना महंगा आते हुए भी यहाँ पे डुअल स्पीकर नहीं दिया गया। अदरवाइज स्नैपड्रैगन 870, 120 हर्ट्ज, 1300 निट्स के साथ AMOLED, glass back metal frame, जबकि कुछ फोन ऐसे हैं जिन्होंने स्किप किया हुआ है इन दोनों चीज़ों को एक साथ। और इसका जो कैमरा है जिम्बल OIS सिस्टम बोलते हैं ना ये लोग, OIS का नेक्स्ट लेवल, कर्व डिस्प्ले के साथ आता है, दिखने में नो डाउट आप देख सकते हो फोन काफ़ी प्रीमियम लगता है। वीडियो को मैं एवरेज बोलूंगा, लेकिन जो फोटोज आती हैं स्पेशली लो लाइट, इनफैक्ट मैंने एक डिटेल्ड कैमरा टेस्ट किया था। इसकी फोटो थोड़ा डिफरेंट एंगल से लेते हैं, काफ़ी अंधेरा सा है आसपास जैसा आप देख सकते हो, एंड मैंने क्लिक किया और ये आ रही है आपके सामने फोटो। बट ये फ़ोन काफ़ी अंडररेटेड रहा, लोगों ने इसके बारे में कम से कम बात किया, मैंने नोटिस किया। और इसके पीछे रीजन रहा उधर फिर OnePlus nine nine R आ गए। सेम आपके पास Samsung का Galaxy S twenty fan edition five G वाला दोबारा से आ गया। और बची खुची कमी को पूरा करने के लिए इन्हीं का सब ब्रांड एक तरीके से आईकू लेजेंड लेकर आ गया, जो साढ़े चालीस पचास के बीच में आ गए। ये भी चालीस पचास के बीच में आता है ऑफलाइन इजीली, वैसे पचास रेट था बट आराम से फोर्टी फाइव अराउंड मिल जाता है। इनफैक्ट और कम पे भी मिल जाता है, डिपेंड करता है ऑफलाइन पे आप किस तरह से कम कराते हैं। और आप जानते हो ये एक ऑफलाइन सेंट्रिक फोन है, मतलब जैसा भी फोन है, मतलब ऑनलाइन में बात हुई नहीं हुई साइड में रखते हैं। Curve display extra price add करता है, फिर उसके बाद मेटल फ्रेम, जिम्बल वगैरह देखोगे 870 स्नैपड्रैगन का, इन सब के साथ ऑफलाइन में टारगेट करके उन प्राइस को ऐड करके फ़ोन लाना, मैं इसको ओवर प्राइस फ़ोन नहीं कहना चाहता। वैसे आपको लग सकता है अगर ऑनलाइन से कंपेयर करोगे, क्योंकि जैसे मैंने कहा ना आईकू सेवन लेजेंड आ जाता है ट्रिपल एट के साथ, बिकॉज उनको भाई ऑफलाइन में जाके इन्वेस्टमेंट नहीं करनी। तो ये तीन फ़ोन मुझे समझ में आए, इनके पीछे का रीज़न भी मैंने आपको समझाया। आपको अगर कोई फ़ोन लगता है कि मार्केट में हाँ ये वाला फ़ोन था जो और ज़्यादा हाइप डिजर्व करता था, उसके बारे में भी कमेंट करना। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।